हे my YouTube family, सभी को मेरा नमस्कार। तो स्वागत है मेरे नए वीडियो पे। तो जो आ, तो आज का जो वीडियो होने वाला है, मीन आज का जो टॉपिक होने वाला है वो बहुत ही खास होने वाला है, जो कि पीजी सेमेस्टर थ्री में हमें हिंदी वाले लोग को भी पढ़ना है और भी बहुत सारे सेमेस्टर या अलग क्लास के बीए वी में भी ये आ सकता है। तो जिन लोगों की भी ज़रूरत हो ये, तो ये है हमारा महात्मा गांधी का ग्राम स्वराज के बारे में हमें पढ़ना है। तो सिर्फ टॉपिक में ग्राम स्वराज लिखा हुआ रहता है, तो ग्रामस्वराज जहाँ टॉपिक आए समझ जाइए कि वो महात्मा गांधी के बारे में ही बोला जा रहा है वहाँ पे, क्योंकि ग्राम स्वराज की जो शुरुआत है, जो बात कही वो किसने शुरू की, तो महात्मा गांधी ने ये ग्राम स्वराज का नाम लिया है और इसकी बात की है, चर्चा की, इसके बारे में बताए हैं। तो इसके बारे में जब हम आगे पढ़ेंगे तो पूरा डिटेल्स में हम समझ पाएंगे। तो आप इसको एक निबंध के तौर पे ले भी सकते हैं और ऐसे आप ग्राम स्वराज के बारे में लिखना आ गया तो आप इसमें पूरा जानकारी इस वीडियो में आपको मिल जाएगा। तो चलिए ज़्यादा बकबक ना करते हुए शुरू करते हैं। तो पहले है, हर गांव हो सक्षम, आत्मनिर्भर और हो चारों ओर विकास, यही था महात्मा गांधी के सपनों का ग्राम स्वराज। यहाँ पे मेन हेडलाइन में क्या बताया गया कि हर गांव हो सक्षम, मतलब पूरा सक्षम हो, वो हर चीज़ में आत्मनिर्भर हो, मतलब कि खुद पे निर्भर हो, किसी दूस-, दूसरे पे उसे निर्भर ना रहना पड़े और चारों ओर पूरा विकास हो। यही था महात्मा गांधी का विकास, विकास का सपना, जिसको उन्होंने नाम दिया था ग्राम स्वराज। मतलब ग्राम जो है वो खुद पे राज करे, वो आगे बढ़े और चारों तरफ से उसका विकास हो, वो आत्मनिर्भर रहे, किसी और के प्रति निर्भर ना रहे, आशा ना रखे किसी चीज़ के लिए, वो हर चीज़ खुद कर सके और वो खुद में सक्षम हो, हर गांव क्या हो, सक्षम हो। तो ये था महात्मा गांधी का सपना, जिसका नाम उन्होंने दिया था ग्राम स्वराज। अब इसकी प्रस्तावना देखेंगे हम लोग कि भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के प्रमुख राजनीतिक एवं आध्यात्मिक नेता महात्मा गांधी, जिन्होंने देश को आज़ाद कराने में अहम योगदान दिया। मतलब महात्मा गांधी के बारे में इतने सारे उनके नाम के आगे लगाया जा रहा है, उनको सम्मान दिया जा रहा है कि भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के प्रमुख राजनीतिक एवं आध्यात्मिक नेता, मतलब राजनीतिक तौर से भी आध्यात्मिक तौर से भी हर तरह से इन्होंने हमें आज़ादी दिलाने का अहम योगदान दिया है, हमें आज़ादी दिलाने में अंग्रेजों से, ठीक है। वो थे हमारे कौन, महात्मा गांधी। फिर से आज सभी परिचित है, मतलब ये चीज़ से तो हर कोई परिचित है कि महात्मा गांधी बहुत सारे योगदान दिए हैं हमें, अ, अंग्रेजों से छुटकारा पाने के लिए। फिर है महात्मा गांधी जी एक ऐसे शख्सियत है जिनके उल्लेख के बिना इतिहास कभी पूरा नहीं हो सकता। मतलब महात्मा गांधी ऐसे व्यक्ति है, ऐसे नेता है, अगर हम अपने भारत का इतिहास पढ़ते हैं तो जब तक हम महात्मा गांधी को नहीं पढ़ेंगे, उनको नहीं समझेंगे, तो वो इतिहास हमारा क्या रहेगा, अधूरा रहेगा। फिर है महात्मा गांधी जी एक ऐसी सॉरी कहा था, जिनके उल्लेख के बिना इतिहास कभी पूरा नहीं हो सकता। महात्मा गांधी जी जीवन भर अपने आदर्शों पर चले और इन्होंने लोगों को भी आदर्शों पर अहिंसा के पद पर चलने के लिए प्रेरित किए। महात्मा गांधी जो थे वो क्या थे, जिनके पर आदर्श से चले, वो मारपीट हल्ला शोर शराबा करके उनके जीने की लक्ष्य नहीं थी। कोई भी चीज़ प्राप्ति करना था उनको तो शांति से करना था, लड़ाई झगड़ा हिंसा करके नहीं करना था। अहिंसा, हिंसा मतलब होता है कि हिंसा कर रहे हैं, मतलब लड़ाई झगड़ा कर रहे हैं, विद्रोह कर रहे हैं, वो हिंसा होता है। अहिंसा मतलब शांतिपूर्वक होता है। तो वो सारा चीज़ शांतिपूर्वक करना चाहते थे और करते भी थे, ठीक है। और लोगों को भी वो राह पे चलने के लिए उन्होंने क्या किया, प्रेरित किया, लोगों को बताया कि ये सही मार्ग होता है। फिर है महात्मा गांधी जी ने गांवों के विकास में भी अहम योगदान दिया। और महात्मा जी जो है वो जो गांव के विकास के लिए जो है गांव में कैसे विकास होगा उसमें उन्होंने क्या किया, अहम भूमिका निभाया, ठीक है, योगदान भी बहुत दिया। इन्होंने गांव के विकास के लिए gramsavraj पर बल दिया और इन्होंने ही फिर गांव को विकास के लिए गांव आगे बढ़े, उसमें हर चीज़ हो, जो गांव के किसान हैं, जो खेती बाड़ी कर रहे हैं, वो इतने मेहनत करके सिर्फ लोगों को पेट भरने का काम कर रहे हैं, इन लोगों को उन्होंने साथ दिया और यही चीज़ को आगे बढ़ाने के लिए उन्होंने gramsavraj पर क्या किया, बल दिया, जोर दिया। इनका मानना था कि भारत की असली पहचान गांव से है। और महात्मा गांधी जी का क्या मानना था कि हमारा जो भारत का जो असली पहचान है वो हमारा गांव, जो कि हरे भरे हरियाली होती है, जो हमारा पेट भरता है, कपड़ा बनाता है, पोशाक बनाता है, गांव में जो कुछ ज़्यादा ज़्यादा मतलब लोभ ना करके ईमानदारी से काम करता है, हमारा खूबसूरती ही गांव है। तो ये भारत का सॉरी महात्मा गांधी का मानना था कि हमारा जो भारत का जो मेन महत्व है वो हमारा गांव देता है। अब फिर है महात्मा गांधी जी के gramsavraj का अर्थ, मतलब gramsavraj का अर्थ क्या है वो चीज़ हम देखेंगे। तो आपको gramsavraj पूछता तो आप जितना इस वीडियो में पढ़ रहे हैं ना उसमें से अगर आप आधे भी अच्छे से याद कर लेते और पूरा अगर अच्छे से प्रॉपर हेडलाइनिंग के साथ याद करते हो तो आपका एग्जाम में फुल टू फुल मार्क्स आने वाला है। तो चलिए बिल्कुल फिर शुरू करते हैं इसको भी। तो महात्मा गांधी जी के gramsavraj का अर्थ, अब हम gramsavraj का अर्थ को जानेंगे। शांति के दूत कहे जाने वाले गांधी जी हमेशा से एक स्वराज भारत का सपना देखा करते थे। मतलब शांति के दूत मतलब शांतिपूर्वक जो काम करने वाले जो नेता थे, महान जो थे, वो कौन थे, गांधी जी थे, जो हमेशा एक स्वराज भारत का सपना देखा करते थे। वो हमेशा भारत को आगे बढ़ा हुआ एक विकसित लोग भारत के बारे में बातें करें, जाने, हर चीज़ इसमें शांति से हो, सब अच्छा हो, हरियाली भरे रहे, गांव यहाँ का विकास करे, ऐसा उनका सपना वो देखा करते थे। कौन, गांधी जी। इनके अनुसार स्वराज का अर्थ आत्मबल का होना था। और इनके अनुसार जो स्वराज है उसका अर्थ क्या था, आत्मबल, मतलब खुद में बल हो, किसी और पे हमें आश्रित ना रहना पड़े, किसी और से कुछ मांगने की हमें ज़रूरत ना पड़े, हम खुद से हर कुछ हासिल कर पाए और जितना ज़रूरी हो उतना ही करें।
ऐसा महात्मा गांधी का मानना था। ऐसा स्वराज जो किसी भी जाति या धार्मिक उद्देश्यों की मान्यता नहीं देता, ऐसा स्वराज जो सभी के लिए समान हो, मतलब ऐसा स्वराज हो, ऐसा आत्मबल हो जो किसी जाति धार्मिक के उद्देश्य की मान्यता ना करे कि वो उस जाति का तो वो जो बोलेगा हम वो सुनेंगे, वो नीचा जाति का अगर वो सही भी बोल रहा है तो हम नहीं सुनेंगे, ऐसा ना हो, बल्कि सभी समान हो, जो सही है वो सही है, जो गलत हो वो गलत है, या ऊँचा जात का हो या नीचा जात का हो, सब एक समान हो। भारत देश के संदर्भ में इन्होंने जिस स्वराज की परिकल्पना की थी उसमें केंद्र में था गांव की आत्मनिर्भरता, गांव की स्वतंत्र स्वा स्वावलंबी एवं प्रबंधन सत्ता। मतलब जो इस स्वराज मानते थे जिसका अर्थ था आत्मबल उन्होंने माना, उनका जो मेन केंद्र था स्वराज का वो था क्या कि गांव गांव में आत्मनिर्भरता आए, गांव के लोग में पूरा एकदम एनर्जी आए कि हम खुद सब कुछ कर सकते हैं, उनकी गांव में स्वतंत्रता मिले, वो हर चीज़ कर पर कर पाएँ, लोग उसको जो है नेता लोग ये लोग जो भी हो, जैसे होता है ना गांव के लोग को दबा देते हैं, टाउन को लोग को ज़्यादा वैल्यू देते हैं, ऐसा ना करे, गांव को हेल्प करे, जहाँ पे उन्हें पूंजी की ज़रूरत है तो कुछ सरकार भी मदद करे ताकि वो अपने फसल अच्छे से उगा सके, हर चीज़ में उसको मतलब आगे पीछे से मदद मिलनी चाहिए, ऐसा महात्मा गांधी का कहना था। इनकी दृष्टि में गाँव की संपन्नता में ही देश की संपन्नता और गांव की स्वतंत्र पंचायती व्यवस्था में ही देश की सच्ची लोकतांत्रिक छवि छिपी थी। इनका मानना था कि भारत चंद शहरों में नहीं बल्कि सात लाखों गांवों में बसा है। इनके अनुसार प्रत्येक गांव को आत्मनिर्भर और सक्षम होना चाहिए। मतलब महात्मा गांधी हर बार वही बोल रहे हैं कि जो चंद भर का हमारा जो शहर है, कुछ कुछ बड़े बड़े टाउन, उससे हमारा भारत का पहचान नहीं होता है, गर्व नहीं होता है, जो कि उससे कई ज़्यादा हमारे जो गांव हैं जो हरे भरे हैं, जिसमें किसान इतने मेहनत कर रहे हैं, लोग मेहनत करके शहरों तक भोजन पहुंचा रहे हैं, पोशाक पहुंचा रहे हैं, तब जाके शहर वाले उसको यूज़ कर पाते हैं। तो जो हमारा गांव है उसी से हमें शान महसूस होता है, तो उसे हमें आगे बढ़ाना चाहिए, उसे हमें सपोर्ट करना चाहिए, तो ऐसा महात्मा गांधी का कहना। फिर नेक्स्ट पॉइंट है गांधी जी का ग्रामस्वराज के लिए योगदान, मतलब उन्होंने ग्रामस्वराज के ग्राम को आगे बढ़ाने के लिए क्या क्या योगदान दिए। तो है गांधी जी के अनुसार ग्रामस्वराज मतलब प्रत्येक गांव को स्वतंत्र और आत्मनिर्भर होना था, जो कि हम लोग आगे अभी जस्ट पढ़े। तो ग्रामस्वराज के इसी सपने को साकार करने के लिए इन्होंने गांव को आत्मनिर्भर बनाने के लिए पंचायती राज व्यवस्था पर जोर दिया। मतलब वो चाहते थे कि हमारा जो गांव वो स्वतंत्र हो जाए, वो आत्मनिर्भर हो जाए, वो खुद पे निर्भर करे, आगे बढ़े, उनको लोग मदद करे, ऐसा वो चाहते थे। तो ये चीज़ वो कामयाब करने के लिए, पूरा करने के लिए क्या किए कि पंचायती राज जो व्यवस्था होती थी उस पर क्या किया इन्होंने जोर दिया। इसके अलावा इन्होंने खादी को बढ़ावा देने, देना और विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार करना भी संदेश फैलाया। और इन्होंने क्या किया कि जो हमारा खादी ओरिजिनल जो कपड़ा होता है, हमारा जो अपना चीज़ है जो हम खुद से उगा रहे हैं या पहन रहे हैं, बना रहे हैं, उस चीज़ पे इन्होंने उसको प्रचार ज़्यादा किया, लोगों को उस चीज़ को यूज़ करने ज़्यादा बोला। और वो जो विदेशी वस्तुएँ थे, विदेशी चीज़ जो थे, जो खूबसूरत तो होते थे लेकिन वो हमारे लिए लाभदायक नहीं होते थे, उसे उन्होंने बहिष्कार किया। मतलब उस चीज़ को खरीदने या पहनने या खाने पीने या घर सजाने कुछ भी करने से, हर विदेशी वस्तुओं को लेने से, यूज़ करने से मना किया हर भारतीय लोगों को, ठीक है, उस चीज़ का संदेश फैलाया। इन्होंने गाँवों में ग्रामोद्योग की उन्नति के लिए कुटीर उद्योग को बढ़ाने पर बल दिया, जिसमें चरखा और खादी का प्रचार शामिल था। मतलब इन्होंने जो है ग्राम उद्योग को उन्नति करने के लिए, जो ग्राम उद्योग था उसको और फसल को और ज़्यादा मतलब ज़्यादा ज़्यादा संख्या में पैदा करने के लिए, ये सब चीज़ करने के लिए उन्होंने क्या क्या बल दिया। और इसमें जो उन्होंने मदद ली वो था खाद, अच्छे खाद का प्रचार किया, फिर चरखा से जो हमारा रुई बनता था, खादी कपड़े बनते थे, वो सारी चीज़ का इन्होंने प्रचार फैलाया। फिर ग्राम उद्योगों की प्रगति के लिए इन्होंने मशीनों की बजाय हाथ पैर के श्रम पर आधारित उद्योगों को बढ़ाने पर जोर दिया। और जो ग्राम उद्योग जैसे धान झाड़ना होता है या बहुत सारे ट्रैक्टर वगैरह जो मशीन चला के जो करते हैं मट्टी अभी जैसे होता है, उसी तरह पहले भी होता था मशीन से, लेकिन वो चीज़ वो गांधी जी उस चीज़ पे रोकथाम लगाएँ और खुद जैसे कि बेल से सग्गड़ से आदमी जो करता है खेत में कोड़ता है मट्टी फसल उगाने से पहले, वो सारे चीज़ जितने भी होते थे वो मशीनों को रोकथाम लगाए, मशीन नहीं यूज़ करने के लिए बोले, खुद के शरीर से परिश्रम करो, खुद से करो, लेकिन जो भी करो अपना करो, खुद का करो। अंग्रेज का चीज़ हमें लेके उसके लोभों में नहीं आना कि अगर हम मशीन से करेंगे तो हम दो मिनट में कर लेंगे और मेहनत से करेंगे तो पंद्रह मिनट लगेगा। पंद्रह मिनट लगे तो लगे, लेकिन हम खुद पे आत्मनिर्भर रहेंगे, हम अंग्रेज़ों के प्रति नहीं जाएँगे, चाहे वो मेरे पास हीरा क्यों ना ला दे। ऐसा महात्मा गांधी का कहना था खुद, और लोगों को भी ये समझा रहे थे, लोगों तक ये बात को पहुंचा रहे थे। सही मायनों में देखा जाए तो गांधी जी के स्वराज गांव में बसता था और वो प्रत्येक गांव को भोजन और कपड़े के विषय में स्वावलंबी बनाना चाहते थे। मतलब महात्मा गांधी का जो जान असली बसता था वो गांव में ही बसता था और गांव को वो आत्मनिर्भर बनाना चाहते थे और भोजन और कपड़े के विषय में वो स्वावलंबी बनाना चाहते थे, मतलब भोजन और कपड़े में वो आगे निकले, ऐसा उनका चाह था। अब लास्ट में हम लोग देखेंगे इसका निष्कर्ष, मतलब इतने सारी चीज़ का अर्थ, मेन अर्थ जो होता है बिल्कुल आसान भाषा में।
अंत में मैं इतना ही कहना चाहूँगी कि गांधी जी के ग्रामस्वराज का सपना जो आज हम अधूर, हमें अधूरा लग रहा है, वो पूरा किया जा सकता है। गांधी जी के ग्रामस्वराज में गांवों को आत्मनिर्भर होना, शिक्षा, स्वास्थ्य और स्वच्छता की प्रति जागरूकता, लघु उद्योगों का विकास आदि शामिल थे। मतलब कि जो इसमें यही कहना चाहूँगी मैं कि जो ग्रामस्वराज का जो गांधी जी का सपना था, जो अभी शायद कहीं ना कहीं थोड़ा सा अधूरा भी लगता है, कहीं पूरा भी लगता है। तो जैसे ग्रामस्वराज का उनका अर्थ था कि गांव के लोग आत्मनिर्भर हो, खुद पे निर्भर हो, वो शिक्षा के तौर पे आगे निकले, स्वास्थ्य उनका अच्छा हो, स्वच्छता हो और सब के प्रति वो क्या हो, जागरूक हो उस गांव के लोग। जो लघु उद्योग है, जो छोटा मात्रा में उद्योग जो कर रहे हैं, जिसके पास खेती बाड़ी है लेकिन पूंजी उतना नहीं है, वो विकास रूप से कर पाए, तो वो विकास रूप रूप से कर पाए, ऐसा उनका सोच था। लघु उद्योग का विकास आदि शामिल थे। तो अगर इस दिशा में कदम बढ़ाया जाए तो अवश्य ही गांधी जी की ग्रामस्वराज की कल्पना हकीकत बन सकती है। तो क्या बोला जा रहा है कि अवश्य ही जो गांधी जी चाहते थे ग्रामस्वराज, वो हम पूरा कर सकते हैं। तो जैसे आप लोग यहाँ पे थोड़ा कंफ्यूज हो रहे होंगे कि गांधी जी तो चाहते हैं कि विकास जो वो बड़े पैमाने पे किया जाए और फिर मशीन भी यूज़ नहीं करने बोलते हैं। तो यहाँ पे समझिएगा बच्चे लोग कि मशीन वो कब यूज़ नहीं करना बोल रहे थे, जब वो अंग्रेजी के शासन के अंदर थे, ठीक है। उस टाइम वो अंग्रेजी चीज़ों को सब बहिष्कार करे थे, क्योंकि अगर हम अंग्रेजी चीज़ों को यूज़ करते उस समय तो हमें आज़ादी नहीं मिलती, हम उसके चंगुलों में फंसते जाते, जो कि फंस गए थे तो उससे ये निकलने का टेक्निक था। पर अब क्या है कि अब हम आज़ाद हो चुके हैं, तो हम अगर मशीन भी बना रहे हैं तो हम खुद का मशीन बनाएंगे और खुद का मशीन से हम बड़े पैमाने पे खेती करेंगे, जो भी करेंगे, कपड़े बनाएंगे, जो भी खुद का करेंगे। वो मशीन से उन्हें कुछ प्रॉब्लम नहीं था, उन्हें प्रॉब्लम था अंग्रेज़ों का सामान है तो अंग्रेज़ों का सामान हमें यूज़ नहीं करना। हमें अगर तुम्हें मशीन करना तो खुद से मशीन का डेवलप करो, खुद से दिमाग लगाओ और खुद से करो। अभी भी उनका वही कहना है कि अगर आप भारत को डेवलप कर रहे हैं तो खुद का कुछ बनाओ, खुद का कुछ करो, किसी और का नहीं करो, खुद का बनाओ, ताकि खुद पे हम आत्मनिर्भर पर आत्मनिर्भर रहें और गर्व से कहें कि ये मेरा है, ये मेरा दिया हुआ टेक्निक है, ये खुद का हो, ऐसा कहना, ठीक है। फिर है गांधी जी के ग्रामस्वराज को एक बार फिर अमल में लाएं और गांव को आत्मनिर्भर बनाने की ओर कदम बढ़ाएं। मतलब गांधी जी का जो ग्रामस्वराज का सपना था उसे हम लोग अस्वीकार करें और जैसा वो चाहते थे उस तरह से राह पे चले और हम एक ग्रामस्वराज की मतलब कि एक संपूर्ण गांधी जी जैसा चाहते थे वैसा हम बना के उन्हें दिखाएं, ठीक है। तो ये था हमारा ग्रामस्वराज। I hope आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा। मुझसे जितना हो पाए मैं उतना अपने भाषा में समझाने का प्रयास की हूँ।
अगर अच्छे लगे, अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर से ज़रूर जाइएगा और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए आपको वीडियो कैसा लगा, उससे हमको मोटिवेशन मिलता है तो आगे वीडियो बनाने का मन भी करता है। और नेक्स्ट किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए वो भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो thank you for watching, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को bye bye and best of luck for exam.